bengaluru पुलिस ने हेलमेट पहनने के लिए bikers पर जूता फेंक दिया, Video Viral है। एक bengaluru यातायात कांस्टेबल को हेलमेट पहने हुए कैमरे पर पकड़े जाने के बाद दो बाइकों पर जूता फेंकने के बाद निलंबित कर दिया गया है। प्रश्न में कांस्टेबल को bengaluru स्थित यूट्यूब द्वारा अपलोड किए गए Video में कैमरे पर कब्जा कर लिया गया था, जो वायरल चला गया। पिछले बुधवार को यूट्यूब पर अपलोड किया गया Video सड़क के किनारे इंतजार कर रहे दो यातायात पुलिस अधिकारी दिखाता है, जब वे हेलमेट पहनने के बिना गुजरने वाले दो बाइकों को देखते हैं तो पुलिस में से एक को अपने जूते को ले जाने और गलती करने वाले सवारों को लक्षित करने के लिए देखा जाता है। पुरुष बतख करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जूता वैसे भी उनमें से एक को हिट करता है। वे जल्द ही बाद में ड्राइव। यह Video bengaluru स्थित यूट्यूब ऋषभ चटर्जी द्वारा अपलोड किया गया था, जो बाइक के पीछे गाड़ी चला रहे थे। श्री चटर्जी के अनुसार, जिन्होंने इसे bengaluru सड़कों पर एक Video ब्लॉग के हिस्से के रूप में गोली मार दी। यह घटना इस साल 20 फरवरी को बीईएल रोड पर हुई थी। सोशल मीडिया पर जबकि कई ने नोट किया कि बाइक पर दो पुरुष यातायात के नियमों का स्पष्ट उल्लंघन कर रहे थे, पुलिस की कार्रवाई ने युवा पुरुषों के जीवन को खतरे में डालकर गुस्से में प्रतिक्रियाएं भी की। मुझे उनके द्वारा किए गए महान काम के लिए बीटीपी पसंद है, लेकिन यह पुलिस और राइडर दोनों के लिए बिल्कुल खतरनाक है। कृपया बीटीपीएफबी के साथ साझा करें। चीजों को फेंकना चीजों को संभालने का कोई तरीका नहीं है। वे संख्या प्लेट का नोट बना सकते थे और इसके बजाय उसे जुर्माना लगाया। एक उपयोगकर्ता ने टिप्पणी की। एक और ने लिखा, वह सिर्फ उसे क्यों नहीं रोक सकता है और अपने हाथों में कानून लेने और bikers के जीवन को जोखिम देने के बजाय जुर्माना अदा करने के लिए कहता है। एक तीसरे टिप्पणी में कहा गया, उसे फेंकने का अधिकार नहीं था। वह नंबर पर ध्यान दे सकता है और नोटिस भेज सकता है। यूट्यूब ने यह भी कहा कि कांस्टेबल स्थिति को बेहतर तरीके से संभाला होगा। इस स्थिति से निपटने का सबसे अच्छा तरीका एक तस्वीर लेना और उन्हें ठीक करना होगा। मैंने देखा है कि बेंगलोर में कई पुलिसों के पास डिजिटल कैमरा है, ताकि किसी भी नियम को तोड़ने और कई चौराहे पर कैमरों की स्थापना के साथ रिकॉर्ड किया जा सके। वाहन।
नंबर को ट्रैक करने के लिए, उन्होंने कहा। वायरल वीडियो की संज्ञान लेते हुए पुलिस ने जलाहल्ली यातायात पुलिस स्टेशन से जुड़ी कांस्टेबल को निलंबित कर दिया। डेक्कन क्रॉनिकल के अनुसार यातायात पुलिस ने घटना की जांच की और यातायात कांस्टेबल निलंबित कर दिया। बाइक के दो छात्रों ने कांस्टेबल के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने के लिए पुलिस से संपर्क नहीं किया है।
Holding my savior to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, things we felt?